हेलो दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने YouTube channel Jitendra M R study पर। दोस्तों, मैं हूं Jitendra MR Yadav. आज हम लोग अनुपात एवं समानुपात यानी ratio and Proportion का पार्ट टू देखेंगे। पार्ट वन कल हम बताए हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो अनुपात एवं समानुपात का प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। उस, उसमें कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और कुछ बेसिक क्वेश्चन हुआ है और आज भी कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और कुछ बेसिक क्वेश्चन होगा। देखिए तो जैसे एक क्वेश्चन दिया हुआ है, ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात चार अनुपात सात हो तो A plus B plus C अनुपात सी का मान कितना होगा। तो जैसे यहाँ दिया हुआ देखिए तो ए का मान यहाँ तीन हो गया और बी का मान यहाँ चार हो गया और सी का मान सात हो गया। तो यहाँ लिखते हैं ए के स्थान पर तीन प्लस बी का मान यहाँ चार है तो चार प्लस सी का मान सात है तो सात। अब क्या करना है, अनुपात है तो अनुपात यहाँ सी का मान सात, यहाँ बटा भी कर सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और उसके बाद तीन चार सात और सात सात को जोड़ते हैं तो चौदह हो जाएगा, यहाँ अनुपात सात, सात एकम सात और सात दूनी चौदह, यानी दो अनुपात एक आंसर हो जाएगा। देखिए तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जैसे थ्री ए प्लस पांच बी बटा three A minus five B बराबर पांच, तो ए अनुपात बी का मान बताना है। तो देखिए तो नहीं कुछ तो नीचे एक हो जाता है, किसी भी संख्या के नीचे अगर कुछ नहीं है तो एक है। अब इसको क्रॉस गुना करें, क्रॉस गुना करेंगे, पांच को अगर थ्री ए से गुना करेंगे तो यहाँ पंद्रह ए हो जाएगा और पांच को माइनस पांच बी से गुना करेंगे तो यहाँ माइनस पच्चीस बी हो जाएगा। उसके बाद बराबर यहाँ देना है। उसके बाद एक को अगर तीन ए से गुना करेंगे तो थ्री ए और प्लस है तो प्लस हो जाएगा और एक को पांच बी से गुना करेंगे तो पांच बी हो जाएगा। अब क्या करना है, जाति जाति यानी सेम को सेम इधर ले जाना है। जैसे यहाँ पंद्रह ए है और इधर प्लस में थ्री है तो बराबर के उस साइड जाएगा तो माइनस थ्री ए हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। उसके बाद पांच बी, इधर माइनस पच्चीस बी है तो बराबर के उस साइड जाएगा तो प्लस पच्चीस बी हो जाएगा। अब क्या करना है, यहाँ पंद्रह ए में से तीन ए घटाएंगे तो बारह ए होगा, तो बारह ए को लिख सकते हैं ना बारह गुना ए उसके बाद पाँच बी और पच्चीस बी को जोड़ते हैं तो तीस बी हो जाएगा, तो तीस गुना बी लिख सकते हैं तीस बी को। अब क्या करेंगे, जैसे यहाँ ए इधर बी गुना में है तीस के साथ, तो बराबर की साइड आएगा तो भाग में हो जाएगा, यहाँ तीस बच गया है। और यहाँ ए जो है ना बारह के साथ गुना में है, बारह गुना में है तो इधर बराबर की उस साइड जाएगा तो भाग में हो जाएगा। अब छह के टेबल में दोनों काट देना है, जैसे छह दूनी बारह और छह पचे तीस, तो ये पाँच बटा दो आ गया। इसी को अगर लिखते हैं तो ए अनुपात बी बराबर पाँच अनुपात दो आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो x अनुपात y बराबर y अनुपात z, तो x स्क्वायर अनुपात वाई स्क्वायर का मान बताना है। तो आपको क्या करना है, जैसे यहाँ x अनुपात y है, y अनुपात z बराबर में है यानी समानुपात है, तो आपको बताए थे बताए थे बाहर बाहर को गुना करना है और अंदर अंदर को गुना करना है। या इसका दूसरा भी तरीका है, जो x यहाँ लिख सकते हैं x अनुपात मतलब बटा हो गया, y नीचे आ जाएगा, बराबर है तो बराबर दे देना है y, और अनुपात का मतलब बटा होता है। अब आपको क्रॉस गुना करना है, क्रॉस गुना करेंगे तो y गुना y तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, और x को z से गुना करेंगे तो x गुना z लिख देते हैं या एक्स जेड, बात एक ही है। अब क्या करना है, यहाँ एक्स स्क्वायर अनुपात वाई स्क्वायर का मान निकालना है, तो यहाँ एक्स स्क्वायर के स्थान पर क्या करते हैं, यहाँ लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर यानी पावर दो है तो इस संख्या को लिख सकते हैं एक्स गुना एक्स, एक्स स्क्वायर है यानी पावर दो है तो यही संख्या को दो बार लिखेंगे, यानी एक्स गुना एक्स अनुपात वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर की जगह पर लिख सकते हैं ना एक्स गुना जेड, तो यहाँ लिख देंगे एक्स गुना जेड, एक्स से एक्स कट जाएगा यानी एगो एक्स बच गया है अनुपात जेड, यानी एक्स स्क्वायर अनुपात वाई स्क्वायर का मान निकालते हैं तो एक्स अनुपात जेड हो जाता है। जैसे देखिए तो इसका दूसरा नियम भी करेंगे तो y गुना y करेंगे तो यहाँ वाई स्क्वायर बराबर लिख सकते हैं x गुना जेड, तो यह x गुना जेड, यानी बात सेम है। आपको जैसे आसान हो बनाने में वैसे बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो जैसे दो टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी हो तो ए अनुपात बी अनुपात सी का मान ज्ञात करना है। अगर ऐसे दे टू टू ए बराबर थ्री बी फोर सी ऐसे कुछ करके दे तो ढक के बनाना है, जिसे ढकढकिया नियम कहते हैं, ढक के बनाना। जैसे ए का मान निकालना है तो ए को ढक देंगे, उसके बाद ये दोनों गुना करेंगे, तीन गुना चार तो बारह हो जाएगा और ए के सामने लिख देना है, अनुपात दे देना है। बी का अगर मान निकालेंगे तो बी को ढक देंगे और ए गुना सी का मान कर देंगे, यानी दो गुना चार करते हैं तो यहाँ आठ हो जाएगा। उसके बाद अगर सी का मान निकालेंगे तो सी को ढक देंगे और दो गुना तीन करेंगे तो यहाँ छह हो जाएगा। यही हो जाएगा ए बी सी का मान, यानी बारह आठ छह हो जाएगा, अनुपात में है। अगर ऐसे दे तो ढक ढक के आपको बनाना है। जैसे ए का मान निकालना है तो बी सी को गुना करना है, तीन गुना चार तो बारह, फिर बी का मान निकालना है तो ए और सी वाला गुना कर देना है, फिर सी का मान निकालना है तो ए और बी वाला गुना कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो जैसे ए बटा तीन बराबर बी बटा पाँच बराबर सी बटा नौ हो तो ए बी सी का मान ज्ञात करना है। तो आपको क्या करना है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। जैसे यहाँ ए का ए बटा तीन दिया हुआ है तो यानी ए का मान तीन दिया हुआ है, इसको लिख सकते हैं ए बराबर तीन, इसको लिख सकते हैं बी बराबर पाँच और सी बराबर नौ, यानी बी का मान पाँच है और सी का मान नौ है, तो ए का मान तीन तो यहाँ तीन लिख देंगे, बी का मान पाँच है तो पाँच लिख देंगे और सी का मान नौ है तो नौ लिख देंगे। ये होता कैसे है, जैसे मान लीजिए अगर ए बटा तीन बी बटा पाँच सी बटा नौ है तो अगर सबको के मान लेंगे तो क्या, जैसे यहाँ सी बटा नौ बराबर के, तो सी बटा नौ बराबर के, अब नहीं कुछ तो नीचे एक क्रॉस गुना करेंगे तो सी को एक से गुना करेंगे तो सी हो जाएगा और नौ को के से गुना करेंगे तो नौ के, के यहाँ कांस्टेंट है, सब में अगर के कॉमन लेंगे तो के से के कट जाएगा, यानी डायरेक्ट आप याद रखिए ए बटा तीन तो यानी ए का मान तीन, बी बटा पाँच तो बी का मान पाँच, सी बटा नौ तो सी का मान नौ हो जाएगा। इसी प्रकार इसका आंसर निकलता है तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात पाँच अनुपात नौ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए तो जैसे यहाँ यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर चार अनुपात एक, सी अनुपात डी बराबर पाँच अनुपात दो, तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का मान बताना है। तो आपको फोटो के भी माध्यम से आप निकाल सकते हैं या आपको बताए थे रिक्त रिक्त स्थानों की जगह पर आप लिख के भी बना सकते हैं। ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन है तो यहाँ लिख देना है दो अनुपात तीन। फिर से दिया है बी अनुपात सी का मान चार अनुपात एक, तो बी के सामने लिखेंगे पहले बी का मान तो चार अनुपात एक हो जाएगा। उसी प्रकार सी अनुपात डी बराबर दिया है पांच अनुपात दो, तो यहाँ सी के सामने लिखेंगे पांच और डी का मान दो। अब आपको क्या करना है तो देखिए तो आपको करना क्या है, जैसे यहाँ तीन है और तीन के आगे कोई संख्या नहीं तो यहाँ तीन लिख देना है, फिर तीन लिख देना है। उसके बाद यहाँ एक है, एक के सामने कोई संख्या नहीं है तो एक लिख देना है। यहाँ पांच है, पांच के आगे कोई संख्या सामने में नहीं है तो पांच लिखना है, फिर पांच लिखना है। अगर हम आप गुना करते हैं तो अब यहाँ देखिए तो पहले यहाँ बचा हुआ चार के आगे कोई संख्या नहीं है तो चार लिख देंगे। उसके बाद अब सब हो गया है तो अब क्या करना है, दो गुना चार तो आठ, आठ गुना पाँच तो यहाँ चालीस हो जाएगा, अनुपात दीजिए। उसके बाद तीन गुना चार तो बारह, बारह को पाँच से गुना करेंगे तो यहाँ साठ हो जाता है, अनुपात दीजिए। उसके बाद तीन गुना एक तो तीन, और तीन को पाँच से गुना करेंगे तो यहाँ पंद्रह हो जाएगा। उसी प्रकार तीन को एक से गुना करेंगे तो तीन, और तीन को दो से गुना करेंगे तो यहाँ छह हो जाएगा। यानी अगर आगे कोई संख्या नहीं है तो आप सामने वाला संख्या लिख सकते हैं। जैसे यहाँ तीन था तो तीन तीन लिख दिए, यहाँ चार है तो चार लिख दिए, यहाँ एक था तो इसके आगे एक लिख दिए, यहाँ पांच है आगे कोई संख्या नहीं है तो पांच पांच, और सामने सामने गुना करके सबको लिख देना है। सामने सामने गुना कीजिए और लिख दीजिए, सबको सामने सामने गुना करके लिख देना है, बस यही हो गया। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अनुपात एवं समानुपात का पार्ट थ्री में, तब तक के लिए धन्यवाद।